नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज जिस स्टॉक की मैं चर्चा करने वाला हूँ उस स्टॉक का नाम है एस्ट्रल लिमिटेड, ठीक है। और इस स्टॉक के ऊपर मैं वीडियो अगर आप देखें, अगर आप पुराने व्यूअर हैं, एग्जैक्टली 10 से 11 महीने के बाद बना रहा हूं मैं। और एस्ट्रल लिमिटेड के ऊपर मैंने एक समय में इतने ज़्यादा वीडियो बनाए हैं जब ये स्टॉक तेरह सौ रुपये से लेकर के पंद्रह सौ के बीच ट्रेड करता था। उस समय कह रहा था कि भैया अगर जिसका विजन लंबे समय का है, ये बहुत ही शानदार लेवल्स हैं इस स्टॉक को एक्यूमुलेट करने के लिए। और लास्ट टाइम जब मैंने वीडियो बनाया था, स्टॉक लगभग अठारह सौ के आसपास ट्रेड कर रहा था, ठीक है। तो आप सोचिए तेरह सौ से लेकर के स्टॉक चौबीस सौ तक गया, मैंने कभी भी वीडियो नहीं बनाया। बट अब जब क्वार्टर वन के नंबर्स आ चुके हैं, ठीक है, और अब मुझे लगता है कि एस्ट्रल यहाँ से भी एक अच्छा स्टॉक एक्यूमुलेशन क्या हो सकता है, ठीक है। कौन से वो लेवल्स हैं, कैसा अब क्वार्टर वन के नंबर्स आए हैं, कौन सी वो आप कह सकते हैं इश्यूज हैं जो एस्ट्रल फेस कर रहा है, और कहाँ पर यहाँ पे आप कह सकते हैं वैल्यू है, इन तमाम चीज़ों की चर्चा करेंगे। वीडियो को तुरंत लाइक कर दें ताकि यूट्यूब औरों को भी रिकमेंड करे। चैनल पहली बार आए सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन दबा दें ताकि इसी प्रकार के स्टॉक स्पेसिफिक जो आप कह सकते हैं जो रिपोर्ट है वो आपको आपके नोटिफिकेशन बार में मिलती रहे। और किसी अन्य स्टॉक में आपको चर्चा करानी है, प्लीज़ comment बॉक्स में उसका नाम बताइएगा। तो अब चलते हैं वापस से स्टॉक की तरफ। देखिए एस्ट्रल लिमिटेड, आज अगर मैं आपको बताऊं, जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं, ये लगभग दो बज के उन्नीस मिनट में ट्रेड हो रहा है। और अभी क्या चल रहा है दोस्तों, आपको पता है आज सावन का आखिरी दिन है और राखी भी है, तो बहुत ज़्यादा काम चल रहा था, इसीलिए फेस वीडियो नहीं आ रहा है। तो मुझे लगा कि ये एक ऐसे लेवल्स हैं कि जहाँ पे हम अच्छी चर्चा कर सकते हैं। तो भाई आधे परसेंट से ज़्यादा की गिरावट आज भी हो रही है। तो देखिए अब एक एक करके चीज़ों में चर्चा करते हैं। सबसे पहले देखिए क्वार्टर वन के हाईलाइट्स। इसका जो रेवेन्यू है 7.8% का जंप दिखा है ईयर ऑन ईयर बेस पे टू 13.8 बिलियन रुपीस की, ठीक है। लेड बाय 16.4% का ईयर ऑन ईयर बेस में जंप है इन किसमें, प्लम्बिंग वॉल्यूम में, और ये हायर बेस के कारण। इतना ही नहीं, अच्छी चीज़ क्या है, ग्रॉस मार्जिन में आपको एक्सपेंशन देखने को मिलेगा 330 बेस पॉइंट का ईयर ऑन ईयर बेस पे टू 40.5%। एबिटा अगर आप देखोगे उसमें भी बढ़ोतरी हुई है बाई 6.3% टू 2 billion rupees, okay. EBITDA margin में आपको कॉन्ट्रैक्शन देखने को मिल रहा है 20 बेसिस पॉइंट का ईयर ऑन ईयर बेस पे टू 15.5%, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, और ये जो आपको एबिटा में जो कॉन्ट्रैक्ट देखने को मिल रहा है मार्जिन में क्यों है, एम्प्लॉय एक्सपेंसेस में बढ़ोतरी, वन ऑफ एक्सपेंसेस, एडवर्टीजमेंट और प्रमोशन के कारण जो कंपनी ने लगभग 20 करोड़ रुपए खर्चा किए, ओके। एबिटा पर केजी प्लम्बिंग बिजनेस में आप देखेंगे तो वो बत्तीस रुपये साठ पैसा रहा, यानी ईयर ऑन ईयर बेस में साढ़े पाँच परसेंट ज़्यादा की गिरावट। एबिटा मार्जिन देखेंगे पेंट और एडेसिव बिजनेस में, वहां पर भी कॉन्ट्रैक्शन हुआ है।
यानी पेंट और एडेसिव बिजनेस में भी आप देखेंगे 200 बेस पॉइंट का कॉन्ट्रैक्शन देखने को मिल रहा है। कंपनी का जो पैट आया है प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, उसमें आप देखेंगे 1.2 बिलियन रुपीस में रहा है, फ्लैटिश रहा है ईयर ऑन ईयर बेस पे। रीज़न इसका फ्लैटिश रहने का ये है कि भाई साहब का एबिटा मार्जिन कम हुआ है और इंटरेस्ट एक्सपेंसेस में आप कह सकते हैं बढ़ोतरी हुई है, इंक्रीजमेंट हुई है। कैश और कैश इक्विवेलेंट कितना रहा है, 5.5 बिलियन रुपीस। ओके, तो ये चीज़ें नहीं। आप थोड़ा सेक्टर वाइज बात करें, सबसे पहले पेंट और एडेसिव बिजनेस की, तो भाई इसमें रेवेन्यू में जंप देखने को मिल रहा है मॉडेस्ट सात परसेंट का ईयर ऑन ईयर बेस पे। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में आप कह सकते हैं सात परसेंट की गिरावट है और ये तीन परसेंट नीचे रहे हैं बिलो आप कह सकते हैं चीज़ों में। और देखिए जो वीकनेस है ना यूके में वो लगातार कंटिन्यू रह रही है वहाँ के बिजनेस में। पाँच परसेंट की वहाँ की गिरावट आई है भाई साहब ईयर ऑन ईयर बेस पे। इंडिया का जो एडेसिव ग्रोथ है वो बहुत मजबूत है, चौदह परसेंट का जंप है ईयर ऑन ईयर बेस पे और यहाँ पे फर्दर इंप्रूवमेंट ही आपको देखने को मिलेगी ग्रॉस मार्जिन में। तो एक चीज़ समझ जाइए, इंडिया से जो बिजनेस मिल रहा है एस्ट्रल को वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग मिल रहा है, खास करके एडेसिव और पेंट में, ठीक है। बट जो यूके बिजनेस है वो एक बड़ा सरदर्द बना हुआ है। बात करें सेगमेंट एबिटा, उसमें भी डिक्लाइन देखने को मिल रहा है तेरह परसेंट का क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे और आठ परसेंट का ईयर ऑन ईयर बेस पे, and was sharp thirteen percent below our estimate on weaker UK margin. UK का जो बिजनेस है भाई साहब उसकी मार्जिन कम हो रही है, खर्चे बढ़ते हुए आ रहे हैं पेंट बिजनेस में। जो एबिटा आप देखेंगे, एबिटा मार्जिन देखेंगे उसमें आपको 80 बेसिस पॉइंट की यहाँ पे गिरावट देखने को मिल रही है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे, ठीक है, जो पहले चौदह प्रतिशत थी, टू ट्वेल्व परसेंट, और ये पहले चौदह प्रतिशत थी, ठीक है, तो चौदह से घट के भाई साहब बारह परसेंट हो गया है। एंड वॉज 140 बेसिस पॉइंट लोअर जो एस्टिमेट रखा गया था लगभग तेरह दशमलव चार परसेंट का। मैनेजमेंट क्या एक्सपेक्ट करती है? मैनेजमेंट ये एक्सपेक्ट करती है कि भाई साहब पंद्रह से बीस परसेंट का ईयर ऑन ईयर बेस पे आपको ग्रोथ देखने को मिलेगा इंडिया के एडेसिव बिजनेस में, पंद्रह से बीस परसेंट ईयर ऑन बेस में इंडिया बेसिस में। बट यूके एडेसिव जो है उसमें आठ से दस परसेंट दिखेगा sir. And growth to pick up in the paint business with, कैसे, with the recent launch in Gujarat और जो कर्नाटक में कंपनी ने लॉन्च किया हुआ है। और they expect paint and adhesive margin at fourteen to sixteen percent, जो अभी क्वार्टर में कितना है बारह परसेंट, तो यहाँ पर आपको जंप देखने को साफ देखने को मिलेगी, ठीक है। तो ये चीज़ें दो हो गई आपकी। अब क्या है, अब आगे बढ़ते हैं। क्वार्टर वन में जो मेजर ड्रॉबैक्स रहे हैं वो क्या रहे हैं, देखिए यहाँ पे क्या क्या ड्रॉबैक रहा है। कंसोलिडेटेड रेवेन्यू देखोगे तो तेरह दशमलव आठ बिलियन रुपीज़ में रहा है, आठ परसेंट ईयर ऑन ईयर, पंद्रह परसेंट का गिरावट है ईयर ऑन ईयर बेस पे, ठीक है। और यहाँ आप देखें came in ten percent below our estimate on, आप कह सकते हैं lower plumbing as well as paint adhesive. देखिए जो पेंट और एडेसिव बिजनेस है ना वहाँ पे गिरावट हुई है, यहाँ क्वार्टर ऑन क्वार्टर शायद होना चाहिए दोस्तों, यहाँ प्रिंटिंग गलत हुई है, ओके, तो ये चीज़ हो सकती है।
मेन झटका क्या है? मेन झटका आप समझेंगे जो पेंट और एडिसिव बिजनेस है, स्पेशली एडिसिव, वहाँ पे जो यूके है उसने बहुत ज़्यादा गड़बड़ की है, ठीक है। ग्रॉस मार्जिन में थोड़ी इंप्रूवमेंट देखने को मिल रही है अस्सी बेस पॉइंट की क्वार्टर ऑन क्वार्टर और तीन सौ तीस बेस पॉइंट की क्वार्टर ईयर ऑन बेस में, ठीक है। जो डेकेटल हाई है यानी दस साल में सबसे हाई है फोर्टी पॉइंट फाइव परसेंट और एंड वॉज तीन सौ बीस बेसिस पॉइंट की जो एस्टिमेट था उससे भी ज़्यादा है on likely better product and segmental mix. तो देखिए आप यहाँ देख रहे होंगे कि भाई जो मार्जिन है वो थोड़े अच्छे दिखे, ग्रॉस मार्जिन वो अच्छे दिख रहे हैं, लेकिन चीज़ें प्रॉब्लम हो रही है, ये हमारे लिए उतना जानकारी नहीं है। हाँ ये देखिए, द कंपनी हाईलाइटेड दैट जो एडिशन जो किया गया है रिक्रूटमेंट में मैन पावर के नए प्लांट के लिए और वर्टिकल्स के लिए, एंड जो नई जोग्राफीज में ओपनिंग किया गया है, ये जो है ना मिल करके जो एम्प्लॉय कॉस्ट जो आपको मैंने शुरू में चर्चा की थी, जो एम्प्लॉय कॉस्ट बढ़ रहे हैं वो इसी कारण बढ़ रहे हैं, यानी जो हम एक्सपेंशन कर रही है ना एस्ट्रल और जो दोनों प्लांट खोले हैं उसके कारण आपको जब देखने को मिल रही है। इसके साथ ही साथ जो एक्सपेंसेस हैं किसमें, एडवर्टीजमेंट में, ठीक है, आप देखें लगभग बीस करोड़ रुपए का स्पेंड जो किया गया, हमने पहले बताया था ब्रांड बिल्डिंग में और प्रमोशनल एक्सपेंस में, चाहे वो आईपीएल हो गया, एग्जीबिशन हो गया, ट्रेड प्रमोशन हो गया, इसने भी एक बॉटम लाइन में दबाव ज़रूर बनाया है। ओके, अब उस चीज़ें हो गई। अब यहाँ पे आप देखेंगे जो सेल्स ग्रोथ हमने ऑलरेडी यहाँ पे सब चर्चा लगभग की हुई है, ठीक है। तो पीवीसी के प्राइस का चर्चा कर लेते हैं। देखिए पीवीसी के प्राइसेस में आपको बढ़ोतरी देखने को मिल रही है और एस्ट्रल पाइप की जो रियलाइजेशन है ना वो इंप्रूव होते आपको इसलिए दिखाएंगे क्वार्टर क्वार्टर, बट हाउएवर जो पाइप्स के रियलाइजेशन है उसमें गिरावट आई है एक परसेंट की क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे, सात परसेंट की ईयर ऑन बेस में टू वन एटी टू पर के जी, और ये सात प्रतिशत कम रहा है एस्टिमेट, यानी जो पीवीसी प्राइसेस हैं, जो पाइप का बिजनेस है, ठीक है, वो भी एस्ट्रल के लिए थोड़ा सा दबाव भरा तो ज़रूर रहा है। ओके, बाकी तमाम चीज़ें हमने ऑलरेडी यहाँ पे चर्चा की हुई हैं। अब कुछ मेजर हाईलाइट भी हम यहाँ पे चर्चा कर चुके हैं। बाथवेयर रेवेन्यू नब्बे परसेंट रहा है ईयर ऑन बेस में, लेकिन भाई इतना कम सेकंड इसमें कुछ ज़्यादा चर्चा की नहीं जा सकती है। एस्ट्रल ने देखें अपना जो प्रोडक्शन है, ट्रायल प्रोडक्शन वो स्टार्ट कर दिया है हैदराबाद प्लांट में, और एक्सपेक्ट ये किया जा रहा है कि कमर्शियल प्रोडक्शन अगस्त दो हज़ार चौबीस से शुरू हो जाएगी। तो ये एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ थी, ठीक है। और अगर हम नीचे चलें तो भाई गुजरात में जो मैंने ऊपर चर्चा की, उन्हें एस्ट्रल पेंट, एस्ट्रल पेंट को भी लॉन्च किया है गुजरात में और कर्नाटक में लास्ट वीक जून के दो हज़ार चौबीस में, और ये आने वाले समय में फेस मैनर में और भी बहुत सारे स्टेट्स में ओपन होंगे दोस्तों, ठीक है। तो भाई एस्ट्रल धीरे धीरे काम कर रहा है। और देखिए आज तो मंडे है, तो लास्ट जो वीकेंड गया है, लास्ट जो वीकेंड रहा है उसकी Trading के हिसाब से आप देखेंगे, वीकली Trading के हिसाब से अगर आप पॉइंट निकालेंगे, जैसे सपोर्ट रेजिस्टेंस का, सपोर्ट और रेजिस्टेंस का, तो देखेंगे ट्रेंड अभी बियरिश है, मूविंग एवरेजेस और टेक्निकल इंडिकेटर बियरिश है, मूविंग एवरेज क्रॉसओवर न्यूट्रल है। करेंटली आप देखेंगे तो स्टॉक जो क्लासिक लेवल में देखेंगे तो 1847 का जो बड़ा सपोर्ट है उसके अभी थोड़ा ऊपर ट्रेड कर रहा है। फिबोनाची सीरीज से तो काफ़ी नीचे आ ही गया है, कैमरिला से भी वो नीचे ट्रेड कर रहा है, तो टेक्निकली स्टॉक नो डाउट काफ़ी हद तक वीक है, ठीक है। हाँ, 100 डेज के ईएमए अगर आप देखें एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज, उसके अभी भी ट्रेड कर रहा है ऊपर ये, तो अगर ये टूटता है तो फिर गिरावट होगी और 200 ईएमए आपको देखने को मिलेगा 1587। लेकिन याद रखिएगा ये लास्ट वीक के ट्रेडिंग के ऊपर है, ओके। तो ये पॉइंट पॉइंट को याद रखिएगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। ये वीडियो का अंत है। जय हिंद दोस्तों।